हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इजी नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। यदि हर दिन एक ही तरह का नाश्ता खा के बोर हो गए हैं तो आप इससे ज़रूर एक बार ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बनाना भी इजी है, सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। आज इस रेसिपी को हम बनाएंगे मूली से। उसके लिए क्या करना है, एक पीस मूली लेना है। क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे क्या करेंगे, ग्रेट करेंगे। एक ग्रेटर लेंगे और इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। पूरा मूली को ग्रेट नहीं करना है, आधा ही मूली को ग्रेट करना है। अब देखिए हमने ग्रेट किया है, बस इसी तरह से ग्रेट करना है। अब आधे मूली को घीस के लेना है और आधे मूली को कट करके लेना है। इसका रिज़ल्ट मैं बाद में बताऊंगी कि आधा मैं काट के क्यों ले रही हूँ और आधा घीस के। अब इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। अब देखिए इस तरह से छोटे में कट करना है। तो जो आधा पीस मूली को है तो पूरा को इसी तरह से कट कर लेंगे। एक मूली हमने लिया था, लेकिन एक मूली का ढेर सारा बनके ये रेडी होता है। तो क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब क्या करना है, एक कढ़ाई लेना है। अब उस कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। अब इस तेल में आधा चम्मच जीरा, एक कटी हुई मिर्ची, आज मैं यहाँ पे लाल वाली मिर्ची को कट करके ली हूँ, आप हरी मिर्ची भी काट के ले सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इन सभी को एक बार मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बस सिर्फ मिक्स ही करना है। अभी देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मूली को डाल देना है इसी में। अब इस मूली को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, भूनना नहीं है, सिर्फ मिक्स करना है। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें क्या करेंगे, डाल देंगे नमक। नमक डालने से मूली गल जाएगा। साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई कप पानी। यदि आप ताज़ा मूली यूज़ कर रहे हैं तो एक चौथाई कप पानी में अच्छी तरह से ये सॉफ्ट हो जाएगा, उबल जाएगा। और यदि बासी मूली है तो फिर पानी आप थोड़ा सा ज़्यादा डालें। अब इसे कवर कर देते हैं दस मिनट के लिए। दस मिनट में ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। अब दस मिनट हो गया, कवर हटा लेते हैं। कवर हटाने के बाद आप देख सकते हैं मूली से हल्का हल्का पानी अभी है ही इसमें और मूली अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया। बस ऐसा ही चाहिए हमें। बस ये अच्छी तरह से मूली सॉफ्ट तो है ही और इसमें पानी भी है। अब इसमें क्या करेंगे, एक कप सूजी डालेंगे। बस एक कप सूजी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स भी करते जाएंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। ये हाई फ्लेम में अच्छी तरह से पक जाएगा और स्पैचुला से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस भी करते जाएंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, जो मूली का पानी है उसी पानी में ये अच्छी तरह से पक जाएगा सूजी। कभी ऐसा लगे कि पानी कम है, सूजी पका नहीं, दानेदार ही दिख रहा है, तो थोड़ा सा गर्म पानी इसमें डाल दें।
बस इस तरह से लगभग तीन से चार मिनट लगता है मिक्स करने में और सूजी को पकने में। अब ये सूजी पक चुका है। पकने के बाद आप देख सकते हैं हमने एक ही कप सूजी डाला था। एक कप सूजी में कितना सारा बन के रेडी हो जाता है। अब थोड़ा सा हाथ में लेंगे और चेक करेंगे कि अच्छी तरह से पूरा पका है कि नहीं, मुलायम हुआ है कि नहीं। अब देख सकते हैं दानेदार बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, मीन्स ये पक गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। अब ये सूजी और मूली के मिक्स को हमने एक बाउल में निकाल लिया है। हल्का हल्का ये ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं बाइंडिंग बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तो इस तरह से हाथ से मसलना है, जैसे हम लोग आटा गूंथते हैं ना, बस सेम वैसे ही करना है। थोड़ा सा मसलना है। मसलने से ये पूरा अच्छे से चिकना हो जाएगा। दो से तीन मिनट लगेगा, दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से चिकना हो जाएगा। अब ये एकदम डो के फॉर्म में आ गया ना, बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं और गीला भी नहीं, मीडियम रखना है। अब इस डो से छोटे साइज़ का लोई लेंगे, बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ का लोई नहीं लेना है। इस तरह से आप चाहें तो इसे पूड़ी के शेप में बना सकते हैं बेल के, लेकिन आज मैं हाथ से ही इसे प्रेस करके बनाऊंगी। बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरह हाथ से पहले गोल कर लें, लोई को चिकना कर लें। अभी चिकना हो गया। अब दोनों हथेली के बीच में इस तरह से रखें और प्रेस कर दें। जितना पतला हो सके उतना पतला कर दें। अभी देखिए एकदम पतला हो गया ना, जैसे हम लोग पूड़ी बनाते हैं सेम वैसे ही बन गया। अब इसी तरह से बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे। अब सेम तरीके से मैं एक पीस और बना के दिखाती हूँ। इस तरह से हमने लोई लिया, लोई को हथेली के बीच में रख के प्रेस कर दिया। बस इसी तरह से बनाना है। तो चलते हैं फिर अब इसे हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो एक बार में दो पीस डालेंगे, बहुत सारा पीस नहीं डालना है। बस गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम में ही इसे तलेंगे। अब इसे एक बार पलट लेते हैं। पलट के दोनों साइड अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई करना है। जैसे नॉर्मल हम लोग पूड़ी फ्राई करते हैं बस वैसे ही करना है। और ये एकदम क्रिस्पी हो जाता है। अब इसका एकदम हल्का हल्का कलर चेंज हो गया, हल्का हल्का गोल्डन कलर का हो गया है। फिर से एक बार पलट लेते हैं। अभी अच्छी तरह से फ्राई हो गया, अब इसे हम निकाल लेते हैं। बाकी का भी हम सेम इसी तरह से फ्राई करके निकाल लेंगे। अब ये सारे मूली और सूजी की पूरी बन के रेडी हो गई। आप इसे आलू की सब्जी या फिर कोई भी ग्रेवी की सब्जी के साथ खा सकते हैं। आज मैं यहाँ पे आलू बैंगन की सब्जी के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बनाना भी इजी है। देखिए मैंने जो काट काट के मूली यूज़ किया है वो आप देख सकते हैं पूरी के ऊपर पीसेस दिख रहा है, इसलिए काट के यूज़ करना है तो ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बना है। और जो हमने पीसेस डाला है मूली का, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।